मोदी की ये तस्वीरे चोह काने वाली है बीज की कतार में बैठे नजर आये मोदी बीजेपी सांसदों के वाक्शॉप में मोदी का अलग अंदाज क्या प्रधान मंत्री मोदी की आपने ऐसी तस्वीरे देखी है आप कहेंगे शायद नहीं इस तस्वीर में बहुत कुछ ऐसा चिपा है जो आपको चौका सकता है सबसे चौकाने वाली बात है पिएम मोदी का पीछे की कतार में बैठना तस्वीर बीजेपी सांसदों के वरक्शॉप की है दिली में आजोजित इस वरक्शॉप में सांसदों को अपना काम और बहतर ढंग से करने के बारे में प्रसिक्षित करना था इस वरक्शॉप का नाम दिशा दर्सन शिविर था बीजेपी सांसदों की इस पार्शाला में प्रधान मंत्री मोदी भी मौजूद थे लेकिन वे पीछे की कतार में नजर आए आमतार पर प्रधार मंत्री ऐसे कारेकरमों में मुख्य मंच पर बैठे दिखते हैं उनके लिए अलक से कुरसी होती है मंच पर गिनिती के लोग होते हैं लेकिन संसद भवन के कैमपस में बीजेपी सांसदों की कारेशाला में मोदी पीछे वाली लाइन में बैठे दिखे तो सब का चौक न लाजमी था दिल्ली बीजेपी के अध्यक्ष मनोस्तिवारी पीएम मोदी की आगे वाली कतार में दिख रहे हैं आप पीएम मोदी के पिछली कतार में बैठे होनी की वज़ा जानकर मुस्कुराएंगे दरसल मामला अलग है ये कारशाला बीजेपी सांसदों के लिए आयोजित की गई थी और प्रधान मंत्री मोदी यहां एक सांसद के रूप में पहुँचे थे इसलिए वे मंच पे नहीं बाकी सांसदों के साथ कतार में बैठे थे बीजेपी ने लोगसभा में प्रचंड विजय के बाद पूरे देश में पार्टी के संगठन को और मजबूत करने के मिशन की तरफ कदम बढ़ा दिया है इसमें पीए म मोदी और पार्टी अध्यक्ष अमिशाह ने पूरी ताकत जोंक रखी है बीजेपी संसदों की इस कारेशाला में पीए म मोदी की पार्ट शाला भी लगी पीए म मोदी ने इस वक्षोप का उद्गाटन करते हुए पार्टी संसदों को बहितरीन काम करने के लिए पांच मंद्र दिये पीए मोदी ने कहा कि संसद कड़ी मेहनत करें कारेकरताओं से हमेशा संपर्क में रहें, सिर्फ चुनाव के वक्त उनकी खोज खबर ना लें अपने शेतर के लोगों से दिल का रिष्टा कायम करें, सब की बात सुनें, उनकी मुश्किल दूर करें अपने संसद्य शेतर का खास खयाल रखें और अपने शेतर के मुद्दे संसद में उठाएं रजबूत होता है तो कैसे ए छोटे-छोटे चुनाव त्रिपरा जैसे राज में हम जीच सकते हैं पियम मोदी ने बार-बार दोहराया कि हर पार्टी संसद खुद को कारे करता समझे जम कर काम करे तब ही जनता का उन्हें प्यार मिलेगा वर्क्शॉप में पियम मोदी जब संसदों को कारे करता मंत्र दे रहे थे तो कुछ संसद इसे कागस पर नोट भी कर रहे थे पियम मोदी ने उन्हें टोका मोदी ने कहा कि मेरी बाते कागजों में नहीं दिल में उतारने के लिए हैं पिए मोदी ने बिजेपी शांसदों से कहा कि वेब अपने मन के विद्यार्थी को हमेसा जिंदा रखें, हमेसा कुछ न कुछ सीखते रहें, पार्टी को अपना पड़िवार माने, मोदी ने कहा कि बिजेपी अपनी विचार-धार्थारा के कारण आगे बर रही है, पड़ि अपने हुर्दय में जो कारेकरता ये रहता है ये कारेकरता को कभी भी जीवित रखना चाहिए वर्क्शॉप में बीजे पियद्धक्ष अमिश्याह ने विचारधरा पर आगे बढ़ने पर सबसे ज्यादा जोर दिया शाह ने कहा कि ऐसी चर्चा से आप हमेशा अलट रहेंगे और बिना विचारधरा से भटके हुए सीख सकेंगे अमिश्या जी आज अड्रेस्ट और अभ्यासवर्गा कीप्स कार्यकरतास इफ यू पार्टिसिपेट प्रॉपर्ली अभ्यासवर्ग ताट कीप्स यू अलवेस अलर्ट और अल्सो विट्टाउट दियलूशन अफ आइडियालोजी पीम मोदी इस से पहले मंत्रियों की क्लास ले चुके हैं उन्हें तेजी से और बेहतर काम करने की नसीहत दे चुके हैं अब पीम मोदी का सांसदों को दिया गया कारे करता मंत्र ये बताने को काफी है कि सत्ता में दोबारा वापसी के बाद मोदी और भी बड़े मिशन पर आगे बढ़ना चाते हैं पीम मोदी उन मुद्नों को हल करना चाते हैं जिसे देश के लिए समस्या का सबब माना जाता है मोदी देश के विकास के लिए वो तमाम बड़े कदम उठाना चाते हैं जिसके जोखिम को लेकर किसी और ने ऐसा साहस नहीं दिखाया मोधी को भरोसा है कि जनता के साथ दिल का रिष्टा कायम कर ये सब करना मुम्किन है इसलिए उन्होंने सांसदों को जनता के करेब रहने को कहा